नमस्कार दोस्तों, edutimoneyindia की एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एसबीआई के उस current account के बारे में जो कि एसबीआई में सबसे ज्यादा खोला जाता है। हम बात कर रहे हैं एसबीआई के regular current account के बारे में। अगर आप एक स्मॉल बिजनेसमैन हैं, प्रोफेशनल हैं या कोई ट्रेडर हैं तो मोस्ट प्रोबेबली ये अकाउंट आपके लिए सबसे अच्छा अकाउंट होने वाला है। तो इस current account के सारे फीचर्स इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे। इस अकाउंट के प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट दोनों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अब जब भी कोई current account खोला जाता है तो सबसे पहला क्वेश्चन यही होता है कि यहाँ पर हमें इस अकाउंट में मिनिमम बैलेंस क्या रखना होगा। बैंकों में मिनिमम बैलेंस का कॉन्सेप्ट है वो खत्म हो चुका है। आजकल कॉन्सेप्ट चलता है मंथली एवरेज बैलेंस, यानी कि आपके जो टोटल डिपॉजिट्स हैं या डे एंड पर जो भी डिपॉजिट है पूरे महीने का आपका एवरेज जो है वो इस अकाउंट में मिनिमम पाँच हज़ार रुपये आना चाहिए। यहाँ पर इसके दो एग्जाम्पल हो सकते हैं। एक ऐसा व्यक्ति है जो अपने अकाउंट में पूरा महीना पाँच हज़ार रुपये रखता है तो उसका ऑटोमेटिकली पाँच हज़ार रुपये मंथली एवरेज बन जाएगा। लेकिन एक ऐसा व्यक्ति है जो किसी तीस दिनों के महीने में सिर्फ एक दिन पैसा रखता है और एक दिन वो डेढ़ लाख रुपए रख लेता है, उससे उसका जो मंथली एवरेज है वो पाँच हज़ार रुपये आ जाता है और बचा हुआ पूरा महीना यानी कि उनतीस दिन वो अपने अकाउंट को जीरो बैलेंस अकाउंट की तरह यूज कर सकता है। अब दूसरा क्वेश्चन इसमें ये आता है कि यहाँ पर फ्री कैश डिपॉजिट कितना करवाया जा सकता है। अब current account में कैश डिपॉजिट की कोई लिमिट तो नहीं होती, लेकिन फ्री कैश डिपॉजिट की एक लिमिट होती है। उस फ्री कैश डिपॉजिट के बाद आप पर कुछ चार्जेस इंपोज किए जाते हैं अगर आपको उससे भी ज्यादा कैश डिपॉजिट करवाना है। यहाँ पर इस regular current account की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप एक महीने में मैक्सिमम पांच लाख रुपए जो है इतना कैश जो है आप फ्री में डिपॉजिट करवा सकते हैं। उसके बाद आप इसके ऊपर का जितना भी कैश डिपॉजिट करवाएंगे उस पर आपको कुछ चार्जेस देने होते हैं, वो चार्जेस भी हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा एसबीआई का बहुत बड़ा नेटवर्क है, आप किसी भी ब्रांच से कैश डिपॉजिट करवा सकते हैं, किसी भी ब्रांच से कैश निकलवा सकते हैं, तो ये सुविधा आपको रहती है। होम ब्रांच से जब आप कैश विड्रॉल करवाते हैं तो किसी भी तरह के चार्जेस आपको नहीं देने पड़ते हैं। इसके अलावा आपको फ्री में इंटरनेट बैंकिंग का एक्सेस यहाँ पर दिया जाता है। इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप नेफ्ट या आरटीजीएस जो भी करने वाले हैं उस पर किसी भी तरह के चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। एक स्पेशल फैसिलिटी ये भी है कि हर महीने आपको 50 चेक्स फ्री में दिए जाते हैं, तो एक साल की अगर हम बात करें तो लगभग 600 चेक आपको फ्री में मिल जाते हैं। ये सारे बेसिक फीचर्स देखने के बाद हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर आपको चार्जेस क्या-क्या देने पड़ सकते हैं। सबसे पहले वही मंथली एवरेज बैलेंस आपको पाँच हज़ार रुपये रखना है। इंटरनेट बैंकिंग आपको यहाँ पर फ्री में दी जाती है। मंथली अकाउंट स्टेटमेंट जो है वो आपको यहाँ पर फ्री में दी जाती है। लेकिन अगर आप कोई डुप्लीकेट स्टेटमेंट लेते हैं, सपोज आपने एक महीने एक स्टेटमेंट ले ली और नेक्स्ट मंथ आपको उसी महीने की स्टेटमेंट फिर से चाहिए, तो डुप्लीकेट स्टेटमेंट के चार्जेस आपसे लिए जाते हैं। प्रति 40 एंट्री के आपको एक अठारह रुपए देने होते हैं, जो कि होता है सौ रुपये प्लस जीएसटी। हालांकि यहाँ पर आपको यूज करनी चाहिए इंटरनेट बैंकिंग। इंटरनेट बैंकिंग से आप जितने बार चाहें उतने बार अपने अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा मल्टी सिटी चेक लीव्स की अगर हम बात करें तो एक महीने में 50 चेक आपको फ्री में दिए जाते हैं और 50 से एक्स्ट्रा अगर आपको चेक चाहिए तो उस केस में प्रति चेक आप पर खर्चा लगने वाला है तीन रुपए प्लस जीएसटी। यहाँ पर आप 25 लीव की चेकबुक अप्लाई कर सकते हैं, जहां पर आपको पचहत्तर रुपए प्लस जीएसटी देना होगा, या फिर 50 लीव की चेकबुक अप्लाई कर सकते हैं, जहां पर आपको डेढ़ सौ रुपए प्लस जीएसटी देना होता है। ट्रांसफरेबिलिटी की अगर हम बात करें तो इस अकाउंट को एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में ट्रांसफर किया जा सकता है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी यहां पर एप्लीकेबल नहीं है। अब बात करते हैं कैश डिपॉजिट के लिए। जैसा हमने पहले बात की कि फ्री में आप पाँच लाख रुपए तक डिपॉजिट करवा सकते हैं। पाँच लाख से बाद आप जो भी पैसा जमा कराएंगे तो प्रति हजार आपको 75 पैसा चार्जेस के रूप में देना होता है। यहाँ पर चार्जेस जो है मिनिमम पचास रुपए प्लस जीएसटी काट लिए जाते हैं। चाहे आप सौ रुपए ही जमा करवाएं तो पचास रुपए प्लस जीएसटी यानी कि फिफ्टी नाइन रुपीज तो आपके मिनिमम काटे जाएंगे हर ट्रांजैक्शन के लिए, और मैक्सिमम जो है वो आपको देने पड़ सकते हैं बीस हजार रुपए प्लस जीएसटी। यही एक मेजर कारण है कि ये कहा जाता है कि अगर स्मॉल बिजनेस है, छोटा बिजनेस है, तो उसके लिए ये current account बेस्ट है। अगर आपका बिजनेस कुछ इस तरह से है जहां आपको बहुत ज़्यादा कैश डिपॉजिट करवाने की आवश्यकता होती है तो उस केस में डेफिनेटली ये current account आपके लिए नहीं है। तो आपको उस केस में एक हायर वेरिएंट के लिए जाना चाहिए, जैसे कि गोल्ड, प्लेटिनम, रोडियम, इस तरह के काफ़ी वेरिएंट आते हैं जहां पर आपको बहुत बड़ी लिमिट दी जाती है फ्री कैश डिपॉजिट की। हम लोग होम ब्रांच से अपनी बैंकिंग करते हैं जहां हमारा current account होता है, लेकिन कुछ केसेस में ये भी होता है कि उस ब्रांच के अलावा हमें किसी दूसरी ब्रांच से भी कैश डिपॉजिट करवाना पड़ सकता है। तो ये जो दूसरी ब्रांच है इसे हम कहते हैं नॉन होम ब्रांच। तो नॉन होम ब्रांच पर आप एक दिन में मैक्सिमम पाँच लाख रुपए जमा करवा सकते हैं। पाँच लाख की एक लिमिट है इस पर। ये जो पाँच लाख की नॉन होम की लिमिट है ये सारे जितने भी करंट अकाउंट्स हैं सब में सेम रहने वाली है। अब बात करते हैं कैश विड्रॉल की। तो होम ब्रांच में कैश विड्रॉल अनलिमिटेड फ्री है। नॉन होम ब्रांच में मैक्सिमम एक लाख रुपए आप कैश विड्रॉल कर सकते हैं। वो भी जो भी प्रोपराइटर वगैरह है current account का, जो ओनर है वो खुद निकलवा सकता है। जो भी साइनिंग अथॉरिटी है वो खुद पैसा निकाल सकती है नॉन होम ब्रांच से। यानी कि थर्ड पार्टी को अगर आप चेक दे रहे हैं तो वो किसी नॉन होम ब्रांच से पैसा नहीं निकलवा सकती। इसके बाद बात करते हैं डिमांड ड्राफ्ट की। हालांकि आजकल डिमांड ड्राफ्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती नहीं है। अगर आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना है पाँच हज़ार रुपये तक का तो आपको चार्जेस देने होंगे पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी। डिमांड ड्राफ्ट अगर आप बनवा रहे हैं पाँच हज़ार रुपये से दस हज़ार रुपये तक का तो यहाँ पर आपको चार्जेस देने होते हैं पचास रुपये प्लस जीएसटी।
अगर डिमांड ड्राफ्ट आप बनवा रहे हैं दस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक का, तो आपके लिए चार्जेस रहने वाले हैं पाँच रुपये प्रति हज़ार। यहाँ पर आपको मिनिमम साठ रुपये प्लस जीएसटी देने होते हैं। यही डिमांड ड्राफ्ट अगर आप एक लाख रुपए से ज़्यादा का बनाते हैं तो प्रति हज़ार आपको चार रुपये देने होते हैं और मिनिमम यहाँ पर छः सौ रुपये देने होते हैं और मैक्सिमम ये चार्जेस दो हज़ार रुपये प्लस जीएसटी तक। अब बात करते हैं डिमांड ड्राफ्ट के बारे में। अब डिमांड ड्राफ्ट की आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन फिर भी इसके चार्जेस हम लोग देख लेते हैं। डिमांड ड्राफ्ट में जो भी चार्जेस लगाए जाते हैं ये फ्लैट लगाए जाते हैं, इस पर किसी तरह की जो जीएसटी है वो ऑलरेडी इंक्लूडेड होती है। यानी कि ऐसा नहीं है कि पच्चीस रुपये चार्जेस लगाए और उस पर जीएसटी अलग से लगाई, तो ये फ्लैट चार्जेस आप पर लगाए जाएंगे। पाँच हज़ार रुपये तक का डिमांड ड्राफ्ट अगर आप बनाते हैं तो चार्जेस रहेंगे पच्चीस रुपये। पाँच हज़ार से दस हज़ार रुपये तक के डिमांड ड्राफ्ट के लिए पचास रुपये आपके चार्जेस रहने वाले हैं। दस हज़ार रुपये से ज़्यादा और एक लाख तक के डिमांड ड्राफ्ट के लिए आपको चार्जेस देने होते हैं पाँच रुपये पर थाउजेंड के लिए और मिनिमम आपको साठ रुपये देने होते हैं। अब डिमांड ड्राफ्ट एक लाख से ज़्यादा का है तो उस केस में आपको देने होते हैं चार रुपये प्रति हज़ार और मिनिमम आपको यहाँ पर देने होते हैं छः सौ रुपये और मैक्सिमम आपको दो हज़ार रुपये तक चार्जेस यहाँ पर लगाए जा सकते हैं। यहाँ पर आपको एक atm कार्ड भी ऑफर किया जाता है, ये प्राइड बिजनेस debit card होता है। इस कार्ड के माध्यम से आप एक लाख रुपए तक कैश विड्रॉल atm मशीन से ही करवा सकते हैं। अब ये जो बिजनेस डेबिट कार्ड्स हैं इसके लिए हम लोगों ने एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, जिसका लिंक ऊपर आई बटन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगर आप इन डेबिट कार्ड्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो उस लिंक का प्रयोग करके उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके बाद आते हैं आउट स्टेशन चेक कलेक्शन। ये काफ़ी लेस पॉपुलर एरिया है, बहुत कम ज़रूरत पड़ती है इसकी। तो दस हज़ार रुपये तक पचास रुपये plus GST. Out station cheque collection दस हज़ार रुपये से ज़्यादा का और एक लाख रुपए तक का है तो चार्जेस हैं सौ रुपये प्लस जीएसटी। चेक कलेक्शन एक लाख रुपए से ज़्यादा का है तो चार्जेस हैं दो सौ रुपये प्लस जीएसटी। इसके बाद बात करते हैं नेफ्ट के बारे में। तो नेफ्ट जो है आप इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं, वहाँ से पूरी तरह से फ्री है। लेकिन अगर ब्रांच से नेफ्ट करते हैं तो दस हज़ार रुपये तक की नेफ्ट के लिए आपको चार्जेस देने होते हैं ढाई रुपये प्लस जीएसटी। दस हज़ार से ज़्यादा के लिए और एक लाख रुपए तक के चार्जेस रहने वाले हैं पाँच रुपये प्लस जीएसटी। एक लाख से ज़्यादा और दो लाख रुपए तक के लिए चार्जेस हैं पंद्रह रुपये प्लस जीएसटी और दो लाख से ज़्यादा की अगर आप नेफ्ट करवाते हैं तो आपको चार्जेस देने होते हैं पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी। इसके बाद बात करते हैं आरटीजीएस के बारे में। जिस तरह से नेफ्ट में इंटरनेट बैंकिंग से सारी ट्रांजैक्शन फ्री थी, आरटीजीएस भी इंटरनेट बैंकिंग से पूरी तरह से फ्री है। लेकिन ब्रांच के माध्यम से अगर आप आरटीजीएस करवाएंगे तो दो लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक की आरटीजीएस पर आपको चार्जेस देने होते हैं पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी और पाँच लाख रुपए से ज़्यादा की अगर आपको आरटीजीएस करवानी है तो चार्जेस रहने वाले हैं पचास रुपये प्लस जीएसटी। अब नेफ्ट और आरटीजीएस, नेफ्ट जो है किसी भी अमाउंट की करवाई जा सकती है, ज़ीरो से लेकर जितनी अमाउंट की आप नेफ्ट करवाना चाहते हैं करवा सकते हैं। लेकिन आरटीजीएस जो है वो मिनिमम दो लाख रुपए की ही हो सकती है, दो लाख रुपए से कम अमाउंट की आरटीजीएस आप नहीं करवा सकते हैं। इसके बाद आती है कैश पिकअप फैसिलिटी।
ये हालांकि लगभग सारे शहरों में उपलब्ध नहीं है, कुछ मेन मेन सिटीज़ में ये सुविधा उपलब्ध है। तो इसके लिए बैंक जो है एजेंसी हायर करती है, तो एजेंसी से रिलेटेड चार्जेस आपकी सिटी के अकॉर्डिंग अलग-अलग हो सकते हैं। यहाँ पर एसएमएस अलर्ट आपको फ्री में दिया जाता है इस current account में। अब इंडिया में, अब एसबीआई में जितने भी current account है वहाँ पर आपको एक एनुअल फीस देनी होती है जिसे अकाउंट कीपिंग चार्जेस के रूप में जाना जाता है। अकाउंट कीपिंग चार्जेस एसबीआई के सारे current accounts में सेम ही लगाया जाता है, जो कि रहता है पाँच सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी। इसके बाद बात करते हैं कि अगर आप इस current account को बंद करवाना चाहते हैं तो उस केस में क्या-क्या चार्जेस आप पर लगाए जा सकते हैं। खुलने के चौदह दिनों के अंदर अंदर अगर आप इसको बंद करवाने जा रहे हैं तो आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने हैं।
अकाउंट हैं।
चौदह दिनों के बाद अगर आप इस current account को बंद करवाएंगे तो यहाँ पर हज़ार रुपये प्लस जीएसटी आपको चार्जेस के रूप में देने होते हैं। मंथली एवरेज बैलेंस अगर आप मेंटेन नहीं करवा पाते हैं उस केस में आप पर चार्जेस इंपोज किए जाते हैं पाँच सौ रुपये प्लस जीएसटी, जो कि पर मंथ रहने वाले हैं। एसबीआई से अगर current account open करवाना चाहते हैं तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आप डायरेक्टली अकाउंट ओपनिंग फॉर्म जो है डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन आज के समय में आपको current account open करने के लिए ब्रांच विजिट करने की भी आवश्यकता नहीं है। ये जो लेफ्ट साइड में आपको मेन्यू दिखाई दे रहा है अप्लाई नाउ या अप्लाई थ्रू वीडियो केवाईसी, यहाँ से आप जो है अपना current account घर बैठे खुलवा सकते हैं। घर बैठे current account खुलवाने के लिए आपको वीडियो केवाईसी की हेल्प लेनी होगी। आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे अप्लाई थ्रू वीडियो केवाईसी और आपके सामने ये वाली वेबसाइट खुल जाएगी जो कि योनो बिजनेस की है। तो आप राइट साइड में ये जो ऊपर मेन्यू दे रखा है इस पर टिक करेंगे और यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपको अगर ऑनलाइन current account खोलना है तो आपकी फर्म जो है सोल प्रोप्राइटर होनी चाहिए, आपके पास एक वैलिड जीएसटी सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए। तो ये सारा क्राइटेरिया अगर आप पूरा करते हैं तो आप स्टार्ट वीडियो केवाईसी बटन पर क्लिक करेंगे और आप इस current account को इस लिंक के माध्यम से डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चार स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। मोबाइल ईमेल आईडी का वेरिफिकेशन होगा पहले, आधार और पैन का वेरिफिकेशन होगा दूसरे स्टेप में, तीसरे स्टेप में जीएसटी और उद्यम रजिस्ट्रेशन का वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका जो है अकाउंट नंबर आपको अलॉट कर दिया जाएगा। तो इस प्रोसेस की हेल्प से आप अपना current account घर बैठे खोल सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रही होगी। एसबीआई के regular current account के, एसबीआई के किसी भी तरह के current account के बारे में अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और हमारे कंटेंट के लिए अगर आप लोग हमें अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो please like and share the video and don't forget to subscribe the channel. Thank you so much.